नमस्कार, मेरे channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बाजार जैसी खस्ता क्रिस्पी coconut cookies. ये coconut cookies हम बिना ओवन के बनाने वाले हैं। ये coconut cookies को हम कढ़ाई में बहुत ही आसानी से बनाने वाले हैं। ये coconut cookies को आप बिना ओवन के घर की कढ़ाई में बहुत ही आसानी से बनाकर देखोगे तो आप मार्केट की coconut cookies खाना भूल जाएंगे। आप अगर मेरे channel पे नए हो तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए अब हम ये coconut cookies घर में बहुत ही आसानी से बनाते हैं। ये मैंने चार चम्मच बटर लिया है। ये बटर की जगह पे आप घी भी ले सकते हो। हमें बटर या घी पिघला हुआ नहीं लेना है, इस तरीके का ही हमें बटर या घी लेना है। ये कुकीज़ बनाने के लिए हमें तेल का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। बटर या घी की जगह पे आप डालडा भी ले सकते हो, लेकिन बटर से ये कुकीज़ में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। ये बटर को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये बटर को हम चम्मच या घर के कोई भी चीज़ से इस तरह हम फेंट लेंगे, देख सकते हैं आप। ये देखिए, इस तरह हमने ये बटर को फेंट के स्मूथ कर लिया है, देख सकते हैं आप। इस तरह हमने फेंट के रेडी कर लिया है। अभी हम ये कटोरी का माप लेंगे। आपके घर के कोई भी चीज़ से आप इस तरीके का माप ले सकते हो। अभी हम ये कटोरी के माप से एक कटोरी पीसी हुई शक्कर लेंगे। अपने घर में यूज होने वाली ये नॉर्मल शक्कर है, मैंने इसको पीस के बारीक कर लिया है। हम इसमें ये शक्कर डाल देंगे। ये शक्कर को हम बटर के साथ में इस तरह फेंट लेंगे। तीन मिनट तक के हम ये बटर और शक्कर को इस तरह फेंट लेंगे। उसी कटोरी के माप से हम एक कटोरी मैदा लेंगे। मैदे को हम छाननी में डाल के छान लेंगे। मैदे को छानना ज़रूरी है। मैदे को छानने से मैदे का एक एक दाना खुला हो जाता है और मैदे में कोई गुठली रहे वो भी निकल जाती है। ये हमने आधा चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है। ये बेकिंग पाउडर भी हम ये छाननी में डाल देंगे और इसको हम छान लेंगे। ये कुकीज़ को अच्छा टेस्टी बनाने के लिए हम अभी इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। मैदे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसी कटोरी के माप से हम एक कटोरी नारियल का चूरा, इसको ही नारियल का बूरा बोलते हैं, ये हम लेंगे और इसमें हम ये डाल देंगे। इसको हम हाथों से हल्के से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें आटे की तरह गूंथना नहीं है, इसे हमें हाथों से हल्के हल्के इस तरह मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को। देख सकते हैं आप, सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। यह अभी ड्राई लग रहा है। अभी हम इसमें एक चम्मच दूध डालेंगे। ये नॉर्मल घर का दूध है।
इसमें हमें ज़्यादा दूध नहीं डालना है, सिर्फ एक या दो चम्मच ही दूध डालना है। अगर आपको लगता है तो आप दूध की जगह पे घी या बटर इसमें डाल सकते हो। इस तरह हाथों से हल्के हल्के मिक्स करते हुए हमें इसका डो तैयार करना है। आटे की तरह जोर लगा के हमने अगर इसका डो तैयार कर लिए तो ये हमारी कुकीज़ बिगड़ सकती है। ये देखिए, इस तरह हमने इसका डो बना के रेडी कर लिया है। अभी हम ये कुकीज़ के लिए बटर पेपर तैयार करने की तैयारी कर लेंगे। घर में हम कुकीज़ बनाते हैं लेकिन हमारे पास में बटर पेपर नहीं होता। ऐसे समय में हम क्या करेंगे, हमारे घर का कोई भी प्लेन पेपर लेंगे इस तरह का। इस तरह का प्लेन पेपर ही हमें लेना है। अखबार वाला पेपर हमें नहीं लेना है, उसमें केमिकल्स रहते हैं शाही के। ये पेपर को हम चौकोन के आकार में फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह हमने चौकोन के आकार में इसको फोल्ड कर लिया है। अब ये चौकोनी कागज़ को हम कैंची की मदद से इस तरह गोलाई में काट लेंगे। देख सकते हैं आप, इस तरह हम इसको गोलाई में काट लेंगे। इस तरह हमें गोलाई में काट लेना है। इस तरह की एक थाली लेंगे, उस पर हम तेल डाल के उसको फैला लेंगे। ये सब्जी वाला रिफाइंड ऑयल है, उस पर हम ये पेपर रख देंगे और इसको हम ये प्लेट में अच्छे से चिपका लेंगे इस तरीके से। और ये पेपर के ऊपर में हम तेल डाल के इसको भी अच्छे से फैला लेंगे। ये हो गया हमारा देसी जुगाड़ बटर पेपर तैयार करने का। इस तरह का कोई भी चम्मच लेंगे, उसमें हम ये मिश्रण डाल देंगे। हमारे ये कुकीज़ एक ही आकार के बनने को होना, इसके लिए आप घर का कोई भी चम्मच ले सकते हो। इसको हम हाथों पे गोल घुमाएंगे और इसकी हम कुकीज़ बना लेंगे इस तरह। ये थाली में हमने नारियल का बुरा फैला लिया है। ये कुकी के ऊपर के भाग को हम ये नारियल के चूरे के ऊपर में इस तरह रखेंगे और इसको हम ये बटर पेपर के ऊपर में अभी रख देंगे। सिर्फ ऊपर के भाग को हमें ये नारियल का चूरा लगाना है। दूसरी भी कुकीज़ हम इसी तरह बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह हमने ये कुकीज़ बना के तैयार कर ली है। अभी ये कुकीज़ को हम 10 मिनट फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। ये कुकीज़ 10 मिनट फ्रिज में सेट होने तक के हम ये कुकीज़ को बेक करने की तैयारी कर लेते हैं। ये कुकीज़ को बेक करने के लिए हम ऐसी मोटे तल्ले की गहरी कढ़ाई लेंगे। इसमें हम नमक वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, बिना नमक डाले ही हम इसको बेक करेंगे। घर की इस तरह की कोई भी कटोरी हम ये कढ़ाई में रखेंगे।
इस तरह की रिंग भी आप ले सकते हो। या रिंग को मैं इसमें रखूँगी। अभी हम गैस का फ्लेम तेज़ रखेंगे और इसको हम पाँच मिनट ये कढ़ाई को हम प्री हीट कर लेंगे। अभी हम इसके ऊपर में ढक्कन रख देंगे। दस मिनट के बाद में हमने ये कुकीज़ को फ्रिज में से निकाल लिया है। ये कुकीज़ अभी अच्छे से सेट भी हो चुके हैं। अभी हम गैस का फ्लेम पूरा स्लो कर लेंगे और ये रिंग के ऊपर हम ये कुकीज़ की प्लेट रख देंगे। इसके ऊपर अभी हम ढक्कन रख देंगे। ये बेक करने के लिए 12 मिनट लग जाते हैं। अभी हम इसके ऊपर ढक्कन रख के इसको 12 मिनट बेक कर लेंगे। छः मिनट के बाद में मैं ये कुकीज़ आपको खोल के दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये हमारी कुकीज़ अभी बेक हो रहे हैं। ये कुकीज़ का साइज़ आप देख सकते हो। जब हमने बेक करने के लिए रखा था, तब इनका आकार कितना था और अभी इनका आकार कितना है। और इसको और छः मिनट अभी इनको पकाना है। अभी हम इसके ऊपर में ढक्कन रख देंगे और छः मिनट और पका लेंगे। दूसरे छः मिनट के बाद में हम ये कुकीज़ खोल के देखते हैं। ये देखिए, ये हमारी कुकीज़ अभी बन के तैयार हो चुकी है। अभी हम इनको निकाल लेंगे। ये हमारी कुकीज़ अभी पूरी तरह बेक हो चुकी है और इनका कलर भी देखिए कितना मस्त दिख रहा है। अभी हम इनको निकाल लेंगे और इसको हम ऐसे ही ठंडा होने देंगे। देख सकते हैं आप। पाँच मिनट हम इसको ऐसे ही ठंडा होने देंगे। ये ठंडा होते होते ही अंदर के अंदर बेक होती रहती है। अभी ये कुकीज़ को हम निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। ये कुकीज़ मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने पट से टूट गई है और देखिए कितनी खस्ता और क्रिस्पी बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, मार्केट जैसी खस्ता क्रिस्पी coconut cookies हमने घर में बिना ओवन के बना लिए हैं। ये coconut cookies को आप एक बार बना के तीन महीने तक के स्टोर करके रख सकते हो। आप एक बार ज़रूर मेरे ये तरीके से ये coconut cookies घर में बनाकर देखिए, आपको ये कुकीज़ बहुत ही पसंद आएंगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.